आप बताईए जो हमारा समिधान खतरे में बताते हैं जो 22 समिधान संसोधन हुआ था उसमें इंद्रा गादी ने सेकुलर सब्द अलग से डाला था अज सेकुलर सब्द पहले से था नहीं सेकुलर सब्द इसलिए डाला था इस बहाने मुस्लिम तुष्टी करड की राजनी त पनाना चाहिए था मुझे लगा कोई एक धीर गंबीर और एक मतलब आसावादी जो देश के लिए सोच सके ऐसा आदमी जो है मतलब विपचका नेता बनता जिस तरह मैंने पहले भी कहा है कि उनको सभी चीजे लोलीपॉप लगती है मोदी जी ने अगनी वीर योजना प्रारम की इसलिए प्रारम की कि हमारे देश का प्रतियक व्यक्ति जो आर्मी में जो सेना में जाना चाहिए वो जा सकता है पांसो तहियालीस में से 99 नमबर लाके वो बच्चा वो पप्पू अपने आपको बहुत बड़ा वो बता रहा है कि मैं 99 नमबर लेके आया हूँ हैं हलाकि उनके कई बार भाशन में ये सुना भी गया है कि वो अगनी वीर योजना को युवाओं के लिए लॉलिपॉप कहते हैं आईए लोगों से बात करते हैं और देखते हैं इनका क्या गहना है क्या सच में अगनीवीर योजना लॉलीपॉप है। मोदी जी की योजना को अच्छा बताया है। देश को अपने कभजें में कर लेंगे। इस प्रकार की सदेवी भ्रांतिया फिलाते रहे तो यह उनके लिए कोई नई बात नहीं है। अब क्या है 543 में से 99 नमबर लाके वो बच्चा वो पपू अपने आपको बहुत बड़ा बता रहा है कि मैं 99 नमबर लेके आया हूँ। तो उस पपू के बारे में कोई बात करना मैं कुछ उसको अच्छा नहीं समझता हूँ। अजर राहुल गांदी ये भी कहते हैं कि केंदर सरकार की तरफ से उन युमाओं को उन अगनिवीरों को एक करूर रुपे मुआफज़े में दिये जाएंगे जो शहीद हो जाते हैं। और केंद्र सरकार वो मुआफजन नहीं दे रही है कहीं न कहीं एक तरीके का लॉलीपॉप यह और कहीं न कहीं बिजेपी पे वो इस तरह के सवाल भी खड़े कर रहे हैं जिस तरह मैंने पहले भी कहा है कि उनको सभी चीजे लॉलीपॉप लगती है मोदी जी ने अगनीवीर योजना प्रारम की इसलिए प्रारम की कि हमारे देश का प्रतियक व्यक्ति जो आर्मी में जो सेना में जाना चाहे वो जा सकता है और उसका लाब उटाए प्रतिएक व्यक्ति की इच्छा होती ही कि मैं सेना में जाओं लेगिन कई परिस्थित्या ऐसी हो जाती है कि वो जान नहीं पाता है पहुंच नहीं पाता है तो यह अगनीवीर योजना इसलिए कि आप चार साल के लिए भी आप जाके अपने एक मन को एक मन में संतुष्टी पूरवक आप जीवन यापन कर सकते हैं कि मैंने भी सेना में काम किया है मैंने मैं भी सेना में जाके आया हूं मैं भी बोडर पे जाके आया हूं इसलिए यह योजना है देश के लिए मैं कुछ करके आया हूं और उसी को ध्यान में रखते भी योजन उड़नाओं को और बार्टी जिंदक्र हाफ काम यह बन की गया घैजाटे तो यह ने तक द Bye मोधी जी की लखिर को कीसे कम करें उन्हों कभी अपनी लकीर को आगे बढ़ाना ही नहीं चाहा है। इसलिए इस प्रकार की है। मासूम बच्चा है पपसा हैं वो छोटे पपू भी यह कुछ भी बोल देते हैं को यह जयादा उनको सेरिस लेने की आउशकता नहीं है। में बैठाके कोई खिलवाट निके जा रहा है पपू पागल हो चुका है उसकी पार्टी के जो लोग है वह पागल हो चुके है तिके ना अगनी वी रोजना जो मैं तो इसको बहुत अच्छी एसके मनता हूं इसके अंदर उल्टी वेरोजगारी खत्म हुए है मोदी जी ने स्कीम लागू करके बहुत ही अच्छा काम गया जो वेरोजगार गरेट थे जो नोकरी चल रहे थे आज वह नोकरी पार है चार-चार साल भी काम कर रहे तो कर रहे है काम और अभी मोदी जी ने और कुछ 10 परसंट का उनके लिए इसके में लगाई है तो ऐसा कुछ नहीं है विपक्स यहीं चाहता है कि इसको कैसे कैसे गरे जाए बले कैसा कुछ नहीं है अगनी वी रोजना बहुत अच्छी योजना है और इससे देश में बिरोजगार खतम हुई है विपक्स तो यह कह रहे है कि लॉलीपॉप घमा दिया जा रहा है युवाहं को और कुछ नहीं किसे लॉलीपॉप से ओधमा दिया जہे लॉली पॉब कुछी ऑः मैं कहता हूं कि क्सकी पाटी थी दस साल और बाद्सपाग् लागो किया आज मोदी जी ने वेरुजगार युवाओं के लिए देश की रक्षा के लिए उन्होंने यूजना लागो किये गवर्वन वित हुँ इस चीज के लिए कि एक मोदी परधान मंतरी ने इस देश के लिए बगवान है मैं यह मानता हूं राहुल गांदी के है कि एक देश युवाओं का देश है और जो अग्नि वीर हमारे है वो शहीद हो जाते हैं अपनी जवारी में शहीद हो जाते हैं और उनको और उनके परिवार को मुँआफ़े में सिर्फ 8 करोण रुपए दिया जा रहा है और वो भी नहीं मिल पा रहा है देखिए ऐसा कुछ नहीं है ठीके ना जो सहीद होगा उनको पैसे भी मिलेंगे और उनको सहीद का दर्जा भी मिलेगा मोदी जी की एक कमेटिक गेटिद कीवी है और उसमें एक स्किम जल रही है कि इसका भी कुछ ने कुछ ने निकार लेंगे है क्या नाम हो आपका? मेरा नाम राजा परसाद हुआ अभी राहुल गांधी का जो अगनी वीर पे लेगे लगतार बिजेपी को घेर रहें इस पे क्या कहना चाहेंगे? यह देखी है इसमें मतलब सही तरीके से इसमें कुछ खामिया भी है यह हम नहीं कहा रहे हैं कि मतलब पूरी तरीके से खराब है लेकिन कुछ खामिया ऐसी है जिसको सुधार करनी चाहिए राहुल गांधी कह रहे हैं कि युगाओं को अगनी वीर के नाम पे लॉलीपॉप थमा दिया जा रहा है यह देखिए जैसे राहुल गांधी जूठा नरेटिफ फैला रहे है मैं बता दू अगनी वीरों को आपको पता होगा पूरा एंस्वरेंस क्लेम होता उनके लिए बाकी उनको रिटायर के बाद एक मोटा एमांट भी दिया जाता है उनकी सेलरी भी होती, चार साल की न्यूकती होती है और रही बात जो पूरे अगनी वीर होते हैं माले जो सव अगनी वीर न्यूक थ हुए तो पचीस अगनी वीरों को अस्थाई भी किया जाता है आईसा नहीं खर 75% को बस उसको उनको बाहर किया बाकी उनको आरच्छड भी मिलता है अन्य सेवाएं जो जैसे मलब की यह हो गया इनमे और राज की पुलिस है उन्हीं उनको आरच्छड भी विवाधा मिलता है तो यह जो कह रहे है कुछ नहीं मिलता है राईल गांदी की तरह जो फराड बाते कर रहे है ऐसा कुछ नहीं है और उनको सेवाव में जब उनका समय बचा होता चार साल बाद और भी जगह तो जा सकते हैं आरच्छड मिला होता है उनको आसानी होती और जगा भरती होने में तो राहूल गंदी के तो कहना है कि युवाओं का भविश्य बरबाद हो रहा है चार साल में चार साल में से देखे क्या है कि ज़्यादा ज़्यादा युवाओं को इसमें नौकरी मिलेगी पहला जा रहा रहे सरकार यह कुछ नहीं दे रही अब देखिए मोधी सरकार ने कुछ कारिकाल उनका साथ साल कर दिया चार साल से करके जो अब उस पर मसाधीं पर काम हो रहा है लेकिन आप तो राहुल गांदी का सपोर्ट कर रहे हैं, हाँ मैं तो सपोर्ट करता हूँ राहुल गांदी को, राहुल गांदी ने भरे संसद में हिंदू को हिंसक कहा था सर, आप पूरा सुनियेगा इंटर्विव, उनका इंटर्विव संसद का सुनियेगा, उसमें वो कही है नहीं वो बोले कि हिंदू हुन्सक नहीं हो सकता यह अपना लाइन जो नहीं है यह बाथ हुआ नहीं जुल मैं बतादू दुनिया में यतने अपराध होते हैं किर्शियंटी और इसलाम के लोग जादा उसमें सामिल होते हैं राहूल गांदी एक बार भी उनको हिंसक बोलने की छमता नहीं ना यह बोल सकते हैं यह उनसे डरते हैं हिंदू क्या है हमेशा से वह सेकुलर बनने का प्रया कोट में वो करते रहें दूसरा कोई देश होता 57 मुसलिम देश हैं वहां पर उन देशों में कोई सेकुलरिजम की मांग क्यों नहीं करता मैं कहता हूं राहूल गांदी को जाके सौधी अरब में या दुबई में यह बोलना चाहिए इनकी हिम्मत है यह कभी कहेंगे यह भा मैंने मुसलिम तुष्टी करण की राजनीत की है इनका देश के विकास से कोई वास्ता नहीं रहे है लोगों को जातियों में तोड़ो और यह मुसलिम को इकठा करो उनका वोट ले लो और हिंदू को बाढ़ दो बस यहीं करके लोग सत्ता में अस्थापित रहे हैं एक सब्सक्राइब हिंदू मुसलिम करते रहेcion के अधना पर मनंशासे रहा है और मैं अभी दो तीनी स्थाट अडर पेस करूंगा जो मांगाई और सबूसे bowels कर रहे थे 2004 में जब अतल वियारी वाच पाई प्रधान मंतरी प्त से मुख्त हुए जबसमान महठा सिंग करे अब उस टाइम पर पर ने जब लकब बूहता अब momento की और रएक परोपए कि और भी लोग को पता है महंगाई कांग्रेस के सासनकाल में जादा थी आज जो है इंफलेशन रेट कम है पहले के इंफलेशन रेट दस परसेंट हुआ कर दी आज 6.8 परसेंट है